दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहले खबर, बिहार में इस बार भी नहीं होगा श्रावणी मेला, सुल्तानगंज में गंगा घाटों पर तैनात रहेगी पुलिस। जी हां, सरकार की अनुमति नहीं मिलने के कारण बिहार के सुल्तानगंज से झारखंड के देवघर के बीच लगभग 110 किलोमीटर के कांवरिया पथ पर इस बार भी बोल बम के जयकार नहीं गूंजेंगे। बिहार सरकार के अनलॉक फोर के तहत सार्वजनिक रूप से धार्मिक कार्यक्रमों पर रोक और धार्मिक स्थलों को बंद रखने के निर्देश की वजह से भागलपुर जिला प्रशासन ने सुल्तानगंज में इस बार भी एक माह तक चलने वाली विश्व प्रसिद्ध श्रावणी मेला आयोजित नहीं करने का निर्णय लिया है। इसके लिए सुल्तानगंज में प्रभावित उत्तर वाहिनी गंगा घाटों पर दंड अधिकारियों के साथ पुलिस की तैनाती भी कर दी गई है। बिहार सरकार का बड़ा आदेश, कोरोना काल में नौकरी की परीक्षाओं को मिली छूट, वोकेशनल कोर्स के लिए भी होगा एंट्रेंस एग्जाम। जी हाँ, इस वक्त की बड़ी खबर राजधानी पटना से सामने आ रही है। बिहार सरकार की ओर से बड़ा आदेश जारी किया गया है। कोरोना काल में नौकरी या बहाली की परीक्षाओं के आयोजन की इजाजत दे दी गई है। सरकार के इस फैसले को लेकर मुख्य सचिव त्रिपुरारी शरण ने सभी जिलों के डीएम, एसपी, एसएसपी और विभिन्न विभागों के वरीय अधिकारियों को पत्र लिखकर जानकारी दी है। इसके अलावा सरकार ने एक और बड़ा फैसला लिया है। गृह विभाग की ओर से जारी आदेश के मुताबिक कोरोना गाइडलाइन में बदलाव किया गया है। सरकार ने कहा कि विश्वविद्यालय, सभी प्रकार के कॉलेज, तकनीकी शिक्षण संस्थान और ग्यारहवीं और बारहवीं तक के स्कूलों को कुल छात्रों की पचास फीसदी उपस्थिति के साथ खोले जा सकेंगे। इसके अलावा राज्य में होने वाले वोकेशनल कोर्स के लिए भी अब एंट्रेंस एग्जाम लिया जाएगा। बिहार के 21 अनुमंडलों में खुलेंगे नए कोर्ट, जज और मुनासिब के अलावा 128 अधिकारियों के पद सृजित। जी हां, बिहार सरकार ने जिला और इससे नीचे की अदालतों में लंबित पड़े मुकदमों को कम करने के लिए 21 नए अनुमंडल स्तरीय न्यायालय खोलने का निर्णय लिया है। इन अनुमंडल स्तरीय कोर्ट से संबंधित प्रस्ताव पर विधि विभाग से मंजूरी दे दी गई है। अब यह प्रस्ताव हाईकोर्ट के पास अंतिम निर्णय के लिए गया हुआ है। वहां से मुहर लगने के बाद इन न्यायालय को खोलने की कवायद शुरू हो जाएगी। बिहार के फिलहाल 101 अनुमंडल में 21 अनुमंडल ऐसे हैं जहां न्यायालय नहीं है या जिला न्यायालय में ही अभी अनुमंडल स्तरीय न्यायालय समाहित है। इसके खुलने के बाद राज्य के सभी अनुमंडलों में अनुमंडलीय न्यायालय हो जाएंगे।
बड़ी खबर, गोपालगंज में खुलेगा बिहार का दूसरा आयुष अस्पताल, केंद्र सरकार ने छह करोड़ चालीस लाख रुपए किए आवंटित। जी हां, गोपालगंज को केंद्र सरकार ने बड़ी सौगात दी है। बिहार में पटना के अलावा गोपालगंज में भी आयुष अस्पताल को खोलने की मंजूरी मिली है। केंद्र सरकार ने पाँच करोड़ चालीस लाख रुपए भी गोपालगंज जिला प्रशासन को आवंटित कर दिए हैं। यह जानकारी गोपालगंज के जदयू सांसद व पार्टी के राष्ट्रीय कोषाध्यक्ष डॉक्टर आलोक कुमार सुमन ने दी है। डॉक्टर आलोक कुमार सुमन ने कहा कि उनके प्रयास के बाद पीएम नरेंद्र मोदी ने पटना के बाद गोपालगंज को यह सौगात दी है। आयुष मंत्रालय के द्वारा गोपालगंज में 50 बेड का आयुष हॉस्पिटल तैयार किया जाएगा। यह हॉस्पिटल इंटीग्रेटेड होगा। यहाँ पर आयुर्वेद, होम्योपैथी, योगा सहित अन्य माध्यम से मरीजों का इलाज किया जाएगा। पटना में 50 सीएनजी बस के साथ साढ़े तीन सौ एंबुलेंस को होगा परिचालन। 24 जुलाई को मुख्यमंत्री दिखाएंगे हरी झंडी। जी हां, पटना नगर बस सेवा के विभिन्न मार्गों पर 50 नई सीएनजी बसों का परिचालन शुरू होने जा रहा है। इसके साथ ही मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना के तहत साढ़े तीन सौ एंबुलेंस का शुभारंभ पटना से विभिन्न जिलों के लिए किया जाएगा। 50 नई सीएनजी बस एवं विभिन्न जिलों के लिए साढ़े तीन सौ एंबुलेंस का फ्लैग ऑफ संवाद में 24 जुलाई को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार करेंगे। परिवहन मंत्री शीला कुमारी के अनुसार पटना शहर में बढ़ते प्रदूषण को नियंत्रित करने तथा यात्रियों को प्रदूषण मुक्त, सुगम, सुरक्षित एवं आधुनिक परिवहन सेवा उपलब्ध कराने हेतु 50 नई सीएनजी बसों का परिचालन पटना नगर बस सेवा के विभिन्न मार्गों पर शुरू होने जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि गांधी मैदान से दानापुर बस स्टैंड तक 10 सीएनजी बसें चलेगी। वहीं गांधी मैदान से दानापुर रेलवे स्टेशन 14, गांधी मैदान से बिहाटा आईआईटी 17, गांधी मैदान से पटना साहिब स्टेशन 7 और गांधी मैदान दानापुर हांडी साहिब गुरुद्वारा तक दो सीएनजी बसों का परिचालन किया जाएगा। बड़ी खबर, सीएम नीतीश कुमार को बीजेपी ने दिया झटका, एससी एसटी के अलावा नहीं होगी जातीय जनगणना। जनसंख्या नियंत्रण कानून को लेकर बीते कुछ दिनों पहले ही बिहार में खूब बयानबाजी हो रही थी। नीतीश कुमार ने साफ कर दिया था कि कानून की जगह लोगों को शिक्षित और जागरूक करने की जरूरत है। इस बयान के जरिए भले ही जनसंख्या नियंत्रण कानून को लेकर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बीजेपी का साथ नहीं दिया, लेकिन अब फिर बीजेपी ने जनगणना को लेकर फिर एक बार नीतीश कुमार को झटका दिया है। केंद्र सरकार ने नीतिगत मामलों के रूप में जनगणना में एससी एसटी के अतिरिक्त कोई जातीय जनगणना नहीं कराने का फैसला किया है। दरअसल बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जाति आधारित जनगणना का समर्थन किया था, लेकिन संसद के मानसून सत्र में सरकार ने स्पष्ट कर दिया है कि 2021 के जनगणना जाति आधारित नहीं होगी। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने संसद में पूछे गए एक सवाल के जवाब में उक्त जानकारी दी है।
बड़ी खबर, बिहार के विश्वविद्यालयों में 40 फीसदी पाठ्यक्रमों को ऑनलाइन पढ़ाने की तैयारी, यूजीसी ने भेजी गाइडलाइन। जी हां, बिहार के विश्वविद्यालयों में 40 फीसदी पाठ्यक्रम ऑनलाइन पढ़ाने की तैयारी चल रही है। शेष पाठ्यक्रम क्लासरूम स्टडी के रूप में पढ़ाया जाएगा। ऑनलाइन पढ़ाई की यह तैयारी कोरोना के आगामी कई लहरों की आशंका को देखते हुए की जा रही है। यूजीसी ने भी इस संबंध में अपनी एक गाइडलाइन भेजी है। फिलहाल प्रदेश के विश्वविद्यालयों को इस दिशा में तैयारी करने के लिए कह दिया गया है। बिहार में बन रहा है देश का पहला ब्रिज, जहां पर नदी के ऊपर होगी पार्किंग की व्यवस्था। जी हां, बिहार में देश का पहला ऐसा ब्रिज बनने जा रहा है जहां पर नदी के ऊपर पार्किंग की व्यवस्था की जाएगी। इसका परिचालन मार्च 2022 में शुरू होने की उम्मीद है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस पुल के निर्माण हो जाने के बाद भागलपुर और खगड़िया की दूरी कम हो जाएगी, साथ ही दोनों जिलों के परिवहन की कनेक्टिविटी भी बेहतर हो जाएगी। इसके साथ ही निर्माण के बाद यह सेतु उत्तर बिहार और दक्षिण बिहार को जोड़ने वाला सबसे महत्वपूर्ण सेतु बनकर सामने आएगा। बड़ी खबर, भूमि विवाद कम करने के लिए नीतीश सरकार नियमों में कर सकती है बदलाव, पारिवारिक संपत्ति का होगा ऐसे बंटवारा। बिहार में आपराधिक घटनाओं को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कई बार यह बात कह चुके हैं कि राज्य के अंदर अगर क्राइम होता है तो इसमें सबसे बड़ा कनेक्शन संपत्ति और भूमि विवाद का रहता है। नीतीश कुमार का मानना है कि बिहार में अगर भूमि विवाद खत्म कर दिया जाए या ऐसे मामलों में कमी ला दी जाए तो कानून व्यवस्था भी बेहतर होगी। मुख्यमंत्री की इसी सोच पर आगे बढ़ते हुए अब राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग भूमि विवाद से जुड़े नियमों में बदलाव करने का विचार कर रहा है। राज्य के राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री रामसूरत राय के मुताबिक विभाग इस बात पर गंभीरता से विचार कर रहा है कि पैतृक संपत्ति के बंटवारे में आखिर कैसे विवाद को कम किया जाए। मंत्री रामसूरत राय के मुताबिक एक परिवार में अगर कई भाई हैं और बहुमत इस बात को लेकर है कि आपसी सहमति से बंटवारा कर दिया जाए तो अल्पमत के विरोध से बंटवारा रोक नहीं सकता। विभागीय मंत्री के मुताबिक इसके लिए नियमों में आवश्यक बदलाव करने की आवश्यकता है और सरकार इस बात पर गंभीरता से विचार कर रही है। पुश्तैनी जमीन के बंटवारे में कोई अड़चन न आए, इसके लिए नियमों को और ज़्यादा सहज बनाने पर विचार चल रहा है। साथ ही एक ऐसा फॉर्मेट तैयार किया जा रहा है जिसके तहत ऐसे मामलों में सहमति पत्र तैयार करते हुए उसे कानूनी मान्यता भी दी जाए। बड़ी खबर, अगस्त में खुल जाएंगे बिहार के प्रारंभिक एवं मध्य विद्यालय, जानिए क्या कहा शिक्षा मंत्री ने। जहां राज्य में पहली से दसवीं कक्षा तक के सरकारी एवं निजी प्रारंभिक और माध्यमिक विद्यालय अगस्त के दूसरे सप्ताह में खुलेंगे। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने बुधवार को बताया कि कोरोना महामारी के चलते राज्य में 6 अगस्त तक आंशिक रूप से अनलॉक है। इससे पहले आपदा प्रबंधक समूह की बैठक में पहले से दसवीं कक्षा तक के बच्चों की पढ़ाई शुरू कराने का कोरोना प्रोटोकॉल के तहत महत्वपूर्ण निर्णय लिया जाएगा।
बड़ी खबर, राज्य में अगले 48 घंटे बारिश के आसार, उमस में कमी नहीं होगी। जी हाँ, मौसम विभाग की ओर से 25 जुलाई तक बारिश को लेकर पूर्वानुमान जारी किया गया है, जिसके तहत मुजफ्फरपुर सहित उत्तर बिहार के अन्य जिलों में अगले 48 घंटे में मध्यम बारिश जारी होने की संभावना जताई गई है। वहीं 23 जुलाई के बाद बारिश की तीव्रता में कमी आ जाएगी। मौसम विभाग के अनुसार तत्काल भारी वर्षा की कम संभावना है। बड़ी खबर, फोन टैपिंग मामले को लेकर आज कांग्रेस का राजभवन मार्च, सभी एमएलए और एमएलसी राज्यपाल फागू चौहान से करेंगे शिकायत, जांच कराने की मांग। जी हां, राहुल गांधी समेत देश के करीब 300 से ज्यादा हस्तियों के फोन हैक मामला अब तूल पकड़ने लगा है। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन झा ने पीसी कर केंद्र की मोदी सरकार पर लोकतंत्र की हत्या करने का आरोप लगाया है। उन्होंने इसे निजता और हनन करार देते हुए कहा कि आज यानी गुरुवार को पार्टी के विधायक विधान पार्षद राजभवन जाकर एक ज्ञापन सौंपेंगे, जिसमें पूरे मामले की जांच सुप्रीम कोर्ट की देखरेख कराने की मांग करेंगे। उन्होंने फोन टैपिंग मामले को एक गंभीर मसला बताते हुए कहा कि विदेशी कंपनी को विपक्ष के प्रमुख लोगों का जासूसी का अधिकार बेचा गया, फोन टैपिंग कर उनकी बातों को सुनी जा रही थी। बड़ी खबर, नेपाल में बारिश से बिहार में आफत, कोसी का डिस्चार्ज बढ़ा, बिहार में आठ नदियां लाल निशान से ऊपर। जहां नेपाल में बारिश होने के कारण कोसी नदी से ज्यादा पानी बिहार में आने लगा है, लेकिन गंडक नदी से पानी आने का सिलसिला कम हुआ है। इसी के साथ राज्य की आठ नदियां एक बार फिर लाल निशान के ऊपर चली गई है। बुधवार को कोसी का डिस्चार्ज बराज क्षेत्र में एक लाख बावन हजार और बराज पर दो लाख चौदह हजार घनसेक था। यह नदी खगड़िया में लाल निशान से पंचानवे सेंटीमीटर ऊपर बहने लगी है। वहीं बागमती नदी सीतामढ़ी में लाल निशान से छियासठ सेंटीमीटर ऊपर चली गई है। उधर बूढ़ी गंडक समस्तीपुर में 145 सेंटीमीटर और रोसड़ा पुल पर 242 सेंटीमीटर लाल निशान से ऊपर बह रही है। खगड़िया में यह नदी लाल निशान से मात्र 15 सेंटीमीटर ऊपर बह रही है। वहीं कमला बलान जयनगर में लाल निशान से 90 और झंझारपुर में 235 सेंटीमीटर ऊपर है। अधवारा नदी सीतामढ़ी में 60 सेंटीमीटर ऊपर है। साथ ही महानंदा नदी का जलस्तर भी कई जगहों पर चेतावनी स्तर को पार कर गया है। बिहार बोर्ड इंटर एडमिशन की लास्ट डेट बढ़ी। जी हां, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने इंटरमीडिएट कक्षा में नामांकन लेने की तिथि को 3 अगस्त तक बढ़ा दिया है। पहले यह तिथि 18 जुलाई तक निर्धारित थी। परीक्षा समिति ने विद्यार्थियों से अनुरोध किया है कि ओ एफ एस एस वेबसाइट से सामान्य प्रोस्पेक्टस डाउनलोड करके उसे पढ़े और उसके बाद ऑनलाइन आवेदन करें। बिहार बोर्ड के अलावा आईसीआईसी और सीबीएसई बोर्ड के परीक्षार्थी भी ऑनलाइन नामांकन के लिए आवेदन कर सकते हैं। सीबीएसई के विद्यार्थी दसवीं का रिजल्ट आने के बाद ही ऑनलाइन आवेदन करेंगे। छात्रों को वेबसाइट www.ofssbihar.in पर जाकर ऑनलाइन अप्लाई करना होगा।
बड़ी खबर, ट्रेनिंग कॉलेजों में बिना संयुक्त प्रवेश परीक्षा के होगा नामांकन। जी हाँ, बिहार के सभी राजकीय व अराजकीय मान्यता प्राप्त ट्रेनिंग कॉलेजों में मौजूदा सत्र में दो वर्षीय डीएलएड कोर्स में बिना संयुक्त प्रवेश परीक्षा के नामांकन होगा। इसको लेकर शिक्षा विभाग ने आदेश जारी कर दिया है। विभाग ने कहा कि कोरोना महामारी से उत्पन्न स्थिति और अन्य कारण से बिहार विद्यालय समिति द्वारा अब तक संयुक्त प्रवेश परीक्षा नहीं ली जा सकी है। इसमें अब विलंब हो चुका है, इसलिए कोर्स के साथ 2021-23 में भी अंकों के आधार पर नामांकन लिया जाएगा। विभाग के उप सचिव अरशद फिरोज ने मौजूदा शैक्षिक सत्र के लिए बिना संयुक्त प्रवेश के नामांकन लिए जाने का आदेश जारी कर दिया है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि कक्षा पहले से दसवीं तक के स्कूल को अगस्त में खोला जाना चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।